स्वागत, सत्कार, अभिनंदन, आभार। स्वागत है आपका फिर से एक बार मिशन एमपीपीएससी 2019 में। और आज के इस सेशन में हम भारतीय संविधान के FUNDAMENTAL DUTIES को लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, FUNDAMENTAL DUTIES यानी मौलिक कर्तव्य। हमारे संविधान में जो मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं वो हम आज एमसीक्यू के माध्यम से आपको उपलब्ध कराएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस एमसीक्यूज़ की। लेकिन शुरू करने से पहले चलो आप लोगों को मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि आखिर मूल कर्तव्य या मौलिक कर्तव्य या fundamental rights, I mean fundamental duties होती क्या है। ठीक है, तो नाम से ही है पता, इससे पता चलता है कि मूल कर्तव्य मीन ये हुआ कि हमारे प्राइमरी, हमारी जो प्राइमरी ड्यूटीज़ क्या होंगी हमारे संविधान के प्रति, हमारे देश के प्रति, हमारे जो सिंबल्स हैं नेशनल्स उनके प्रति। तो ये ना तो बाध्यकारी है और ना ही ऐसे हैं कि इनका अगर हनन हो या इनके, इनको कोई ये क्षति पहुंचाए तो इन पर सजा हो। ठीक है, तो ये होते हैं मूल कर्तव्य, ध्यान रखिएगा। तो मूल कर्तव्य नाम से ही है कि हमारी एक मूल कर्तव्य है। मेन हमारे संविधान, हमारा संविधान हमें ये बताता है कि हम अपने देश की रक्षा करें, हमारे संवैधानिक नियम कानून का पालन करें और अपने देश के जो भी राष्ट्रीय स्मारक हैं, जो भी हर वो चीज़ जो हमारे देश के सिंबल के रूप में कार्य करती है, उनका हम पालन करें और उनकी सुरक्षा करें। तो ये होते हैं हमारे मूल कर्तव्य। और चलिए अब मूल कर्तव्य से जुड़े हुए कौन से क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आते हैं उनको एक बार देखते हैं एमसीक्यू के माध्यम से। तो आपका आज का ये पहला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को कब जोड़ा गया, और आपके ऑप्शन है पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन, सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तावन, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर और या मूल संविधान में ही था। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सी, फोर्टी टूवा अमेंडमेंट 1976। बिल्कुल दोस्तों याद रखिएगा कि जो हमारे मूल कर्तव्य हैं तो ये हमारे मूल संविधान में नहीं थे। हमारे भारतीय जो लीडर्स थे जब वो संविधान का निर्माण कर रहे थे तो उन्हें ऐसा प्रतीत नहीं हुआ कि ऐसे किसी भी प्रकार के प्रावधान की आवश्यकता है। लेकिन बाद में 1976 में को भारत सरकार को या संसद को या भारत देश को लगा कि ऐसा होना चाहिए, तो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा मौलिक कर्तव्यों को भारत के संविधान में जोड़ा गया और रखा गया। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है आपका, मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान के किस भाग में रखा गया है? और आपके ऑप्शन है भाग तीन, भाग चार, भाग चार ए और भाग पाँच। और इसका सही उत्तर है सी, भाग चार ए। बिल्कुल दोस्तों, याद रखिएगा कि जो हमारे FUNDAMENTAL DUTIES हैं, ड्यूटीज़ हैं, हमारे FUNDAMENTAL DUTIES हैं, मौलिक कर्तव्य हैं, उन्हें भाग चार ए में रखा गया है, ये याद रखिएगा। भाग चार ए क्यों? क्योंकि भाग चार में जो नीति निर्देशक तत्व थे उनके बाद मौलिक अधिकार को ऐड किया गया, तो भाग चार ए बनाया गया और आर्टिकल रखा गया मौलिक कर्तव्य के लिए अलग से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, मूल कर्तव्य का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? ठीक है, ये अब आ गया आपका अनुच्छेद। अभी भाग की बात कर रहे थे, किस भाग या पार्ट में था, अब बात करेंगे आर्टिकल्स की। और आपके ऑप्शन है अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है, अनुच्छेद इक्यावन में, अनुच्छेद इक्यावन ए में या अनुच्छेद बावन ए में। इसका सही उत्तर है सी, फिफ्टी वन ए। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जो हमारे मूल कर्तव्य हैं उन्हें आर्टिकल फिफ्टी वन ए में रखा गया है। ठीक है, तो आर्टिकल फिफ्टी वन ए के तहत जो हमारे FUNDAMENTAL DUTIES होगी, जो हमारी FUNDAMENTAL DUTIES होगी उनको रखा गया है, उनको वर्णन किया गया है। ठीक है, चलिए देख सकते हैं। भारतीय संविधान में जोड़े गए मूल कर्तव्यों को किस देश के संविधान से लिया गया है? और आपके ऑप्शन है अमेरिका, जापान, रूस, ब्रिटेन। इसका सही उत्तर है आपका सी, रूस। बिल्कुल दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा कि जो मूल कर्तव्य हमारे FUNDAMENTAL DUTIES हैं उन्हें पूर्व सोवियत संघ, इसे रूस के नाम से जाना जाता है, तो इन्हें रूस के संविधान से लिया गया है। ठीक है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को किस समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया था? ठीक है, तो आपको मैं बता चुका हूँ कि बाईसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जो हुआ था, तो मूल कर्तव्यों को जोड़ने के लिए एक कमेटी बैठाई गई थी। कौन सी थी वो कमेटी? आइए ऑप्शन में देखते हैं। आपके ऑप्शन है पीसी महालनोबिस समिति, सरदार स्वर्ण सिंह समिति, काका साहब कालेलकर समिति और राजमन्नार समिति। और इसका सही उत्तर है आपका बी, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। जी हाँ दोस्तों, याद रखिएगा ये कई बार आया हुआ क्वेश्चन है और सम, और इस टॉपिक से मौलिक कर्तव्य से ये काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है एग्जाम्स में पूछे जाने के लिए। तो ध्यान रखिएगा, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी बैठाई गई थी, उसकी अनुशंसा पर, उसकी सिफारिश पर, उसकी रिकमेंडेशन, रिकमेंड पर मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया और संविधान में जगह दी गई। ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान में उल्लिखित मौलिक कर्तव्यों की यदि अवहेलना की जाती है तो, ठीक है, इसमें आपको बताना है कि यदि हमारे जो मूल प्राइमरी जो FUNDAMENTAL DUTIES हैं, अगर उनका यदि उनकी अवहेलना की जाती है तो क्या परिणाम हो सकते हैं। ऑप्शन देखते हैं, दंड देने की व्यवस्था है, दंड देने की व्यवस्था नहीं है, कुछ विशेष मामले में दंड देने की व्यवस्था है, अधिनियम बनाकर दंड देने की व्यवस्था है। तो इसका दोस्तों सही उत्तर है बी, दंड देने की व्यवस्था नहीं है। दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये प्राइमरी कर्तव्य है। मीन भारतीय संविधान हमें, मतलब हम नागरिकों को यह बताता है कि हमारे देश की जो विरासत संपत्ति है, जो हमारे नेशनल फ्लैग्स हैं, नेशनल जो भी देश से जुड़ा हुआ, जो भी चीज़ देश से जुड़ी हुई है, उनकी हमें कैसे रक्षा करनी है, उनका कैसे पालन करना है, ये हमें बताता है। ये हमें, हमारे लिए बाध्यकारी नहीं है। मतलब जो संविधान में ये मूल कर्तव्य है वो हमें बाध्य, बाध्य नहीं करते कि आप ऐसा करें, बट वो हमें इस चीज़ का एहसास दिलाते हैं कि हम इन सब चीज़ों की रक्षा करें, इनका पालन करें। ध्यान रखिएगा कि मौलिक कर्तव्य की यदि अवहेलना होती है तो इसमें कोई दंड की या कोई किसी प्रकार के दंड का प्रावधान नहीं है, व्यवस्था नहीं है। ठीक है, ये याद रखिएगा। आपका अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कुल कितने मूल कर्तव्य बताए गए हैं? और इसके ऑप्शन है दस, ग्यारह, बारह और चौदह। इसका सही उत्तर है आपका बी, ग्यारह। बिल्कुल दोस्तों याद रखिएगा, मैं क्वेश्चन ये पूछ रहा हूँ कि भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य बताए गए हैं, मतलब कितने मूल कर्तव्य हैं, और इसका सही उत्तर क्या है, इलेवन। ध्यान रखिएगा ग्यारह मूल कर्तव्य जब हमारे संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था तब ग्यारह नहीं थे। ठीक है, याद रखिएगा। जब सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने रिकमेंड किया था कि मूल कर्तव्यों को, को भारतीय संविधान में ऐड किया जाए, तो उन्होंने आठ मूल कर्तव्यों की संस्तुति की थी। मतलब आठ प्रकार के मूल कर्तव्य उन्होंने बताए थे कि ये आठ प्रकार के मूल कर्तव्य भारतीय संविधान में जोड़े जाएँ। ठीक है, उसके बाद दो और मूल कर्तव्य फोर्टी टूवा अमेंडमेंट उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़े गए। ठीक है, नहीं समझ में आया आपको, मैं फिर से बताता हूँ कि जो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी थी, मैंने आपको बत-, क्वेश्चन में बताया कि फोर्टी टूवा अमेंडमेंट जो था उन्नीस सौ छिहत्तर में, उसके तहत मूल कर्तव्यों को सरदार स्वर्ण सिंह की रिकमेंड पर रखा गया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि जो उन्नीस सौ छिहत्तर में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था, तो सरदार सिंह कमेटी जो है तो उसके पहले ही बैठाई गई होती, बैठाई गई रही होगी। तो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने सिर्फ आठ प्रकार के मूल कर्तव्य बताए थे कि आठ प्रकार के ये मूल कर्तव्य जोड़े जाएं। ठीक है, उसके बाद जब फोर्टी टूवा अमेंडमेंट हुआ तो जो आठ प्रकार के मूल कर्तव्य थे वो तो ठीक है जो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने रिकमेंड किए थे, लेकिन जब अमेंडमेंट कर रहा किया किया जा रहा था तो दो और कर्तव्य जोड़ दिए गए। तो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंड पर आठ कर्तव्य और फोर्टी टू में अमेंडमेंट में जब हुआ और जब मूल कर्तव्य जोड़ा गया तो दो और कर्तव्य जोड़ करके कुल दस मूल कर्तव्य जोड़ दिए गए। ठीक है, अब इलेवन नंबर का आ गया तो इलेवन नंबर का कौन सा मूल कर्तव्य है वो मैंने क्वेश्चन में रखा है, वो आगे देखते हैं। ठीक है, तो दस कैसे हुए और उसके बाद ग्यारह कैसे हुए वो मैंने बता दिया, ग्यारहवां कैसा हुआ वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो मूल कर्तव्य कितने हैं वर्तमान में, वो है ग्यारह, ये जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है? मतलब ये कि जो हमारे ग्यारह मूल कर्तव्य हैं उनमें से ये कौन सा एक मूल कर्तव्य नहीं है जो उसमें निहित नहीं है। ठीक है, पहला संविधान का पालन करना, दूसरा देश की रक्षा करना, तीसरा वैज्ञानिक दृष्टिकोण की भावना का विकास करना, चौथा धर्मनिरपेक्षता का पालन करना। तो इसका सही उत्तर है डी। बिल्कुल दोस्तों याद रखिएगा कि मूल कर्तव्य में धर्मनिरपेक्षता की बात नहीं की गई है। ठीक है, याद रखिएगा संविधान का पालन करना निहित है हमारे मूल कर्तव्य में, देश की रक्षा करना निहित है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण की भावना का विकास करना निहित है, लेकिन धर्मनिरपेक्षता की बात मूल कर्तव्य में नहीं की गई है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि मूल कर्तव्यों में छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया? जी हाँ दोस्तों, अभी मैंने आपको डिस्कस करके बताया कि मूल कर्तव्य कब और कितने जोड़े गए। तो ये जो ये वाला प्रश्न है, ये प्रश्न भी बनता है और ये ग्यारहवां मूल कर्तव्य भी बनता है। हमारे जो FUNDAMENTAL DUTIES की जो प्राइमरी जो ग्यारह FUNDAMENTAL DUTIES हैं, वो ग्यारहवें नंबर का फंडामेंटल राइट यही है कि छः से जो हमारे संरक्षक होंगे या माता पिता हैं, वो छः से चौदह वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनको शिक्षा प्रदान करेंगे, ये उनका कर्तव्य होगा। समझ में आया? मतलब हम नागरिकों का ये कर्तव्य है। एग्जाम्पल लेकर बताता हूँ, जैसे मैं, मेरा ये कर्तव्य होगा FUNDAMENTAL DUTIES में जो दिए हुए कर्तव्य हैं वो कर्तव्य मुझे बताते हैं कि मैं अपने बच्चों को जिनकी आयु छः से चौदह वर्ष तक है उनको प्राइमरी शिक्षा प्रदान करना ही है, ये मेरा कर्तव्य है। बाध्यकारी नहीं है, बट वो कर्तव्य हमें बताते हैं कि हमारा, हम नागरिक होने के नाते हमारा नागरिक का एक फ़र्ज़ है, संरक्षक के रूप में एक फ़र्ज़ है, माता पिता के रूप में एक हमारा फ़र्ज़ है कि हम छः से चौदह वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनको प्राइमरी जो एजुकेशन होती है उनको दिलवाएँ। ठीक है, समझ में आया? तो यही कर रहा, ये बता रहा है। तो ये कब जोड़ा गया ये देखते हैं। और आपके ऑप्शन है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, छियासवां एटी सिक्सवां संविधान संशोधन 2002 और सिक्सटी वनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी। इसका सही उत्तर है आपका सी, एट्टी सिक्सवां संविधान संशोधन 2002। बिल्कुल दोस्तों याद रखिएगा कि जो जो ग्यारहवां नंबर का FUNDAMENTAL DUTIES है, जो FUNDAMENTAL DUTY नंबर 11 है, जो छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को प्राइमरी एजुकेशन देना है, वो एटी सिक्सवां अमेंडमेंट हुआ था 2002 में, तब इसे ऐड किया गया। ठीक है, तो याद रखिएगा कब कौन से कर्तव्य जोड़े गए और कौन सा कर्तव्य क्या गया। तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार आ चुका है कि छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को प्राइमरी एजुकेशन, प्राइमरी शिक्षा देना अनिवार्य किया गया या प्रदान करना मौलिक कर्तव्य हुआ, कब जोड़ा गया? तो याद रखिएगा एटी सिक्सवां अमेंडमेंट हुआ था 2002 में, उसके तहत। और बाकी जो क्या और बाकी जो आपके ग्यारह हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो मेन मेन है जिनमें से आपके प्रश्न पूछते हैं इनमें से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है, तो एक दो क्वेश्चन मैंने रख दिए हैं, इनको सॉल्व करने के बाद आप एक बार अगर बुक भी देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएँगे, क्योंकि ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है। और एक चीज़ और मैं कॉमन बता देता हूँ कि मूल कर्तव्य, मूल अधिकार और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, मतलब जो हमारे मूल अधिकार हैं, हमारे मूल कर्तव्य हैं और नीति निर्देशक तत्व हैं, इन तीनों में एक चीज़ को लेकर समानता है। कौन सी? कि जो आर्टिकल 21 ए बोलता है, किसका? मूल अधिकार का, उसमें क्या लिखा है? प्राइमरी शिक्षा। ठीक है, नीति निर्देशक तत्व में मतलब डीपीएसपी में आर्टिकल नंबर 45 ये वाला, और मूल कर्तव्य का ग्यारहवां कर्तव्य छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को प्राइमरी एजुकेशन देना, ये तीन। ठीक है, समझ में आया आपको? मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूँ? मूल अधिकार में भी, डीपीएसपी में भी और FUNDAMENTAL DUTIES में भी, इन तीनों में एक समानता है। यदि क्वेश्चन ये बनता है कि प्राइमरी शिक्षा मतलब प्राथमिक शिक्षा देना एक अधिकार है, मूल अधिकार, मौलिक कर्तव्य है, नीति निर्देशक तत्व में निहित है या सभी में, तो ध्यान रखिएगा इसका जो आंसर होगा वो सभी में होगा। ठीक है, बता दिया कैसे कि ट्वेंटी फर्स्ट ए में शिक्षा के बारे में बताया गया है, वो यही शिक्षा है। डीपीएसपी में आर्टिकल 45 में जो दिया है वो भी इसी शिक्षा की बात कर रहा है, और 86 में अमेंडमेंट 2002 के तहत जो ग्यारहवां FUNDAMENTAL DUTY जोड़ी गई वो भी इसी के बारे में है। तो ध्यान रखिए जो शिक्षा वाला सिस्टम है वो तीनों में है, डीपीएसपी में भी, FUNDAMENTAL DUTIES और राइट्स में भी। तो जो क्वेश्चन बने वो समझ लीजिएगा सभी होगा शिक्षा के लिए। ठीक है, तो दोस्तों ये रहा हमारा आज का सेशन मूल कर्तव्यों पर। तो ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान से देखिएगा और इतना मैं आपको गारंटी देता हूँ कि इस टॉपिक से, मूल कर्तव्य से इसके बाहर आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा और ना ही ऐसा कोई क्वेश्चन आप के लिए आएगा कि आप उससे परेशान हो। जितने मैंने क्वेश्चन करा दिए वो तो आराम से कर लीजिए, वो आपके लिए सफिशिएंट होंगे। और साथ में आपसे एक और रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ में सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करेंगे तो एक बेल आइकॉन आएगा, उस बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे जब भी हम जो भी सेशन या टॉपिक इस पर अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। और हमारे जस्ट लर्न जो यूट्यूब चैनल है वो बता चुका हूँ, सब्सक्राइब कर लें। और जस्ट लर्न हमारा फेसबुक पेज है, उसको लाइक करें और फॉलो करें और अपडेट रहिए। और साथ में करिए कुछ ऐसा काम कि दुनिया करे आपको सलाम। इसी वादे के साथ कि कल फिर मिलेंगे एक नए सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।